रिटेल काउंटर है आपका और लोकेशन कैसी है उसके आजू-बजू लोग कैसे रशते हैं कौन से फर्ग के लोग हैं आफी जॉब वाले हैं यह मजदूर भाई हैं आपके दुकान के आसपास जो पब्लिक है जो रहती है आजू-बजू उनको देखिए कौन सी रेती है उसके हिसाब से सोब पे आप कपड़ा रख रहे हैं या नहीं रख रहे हैं जीन्स आपका कौन सी क्वाल्टी की है जीन्स आपकी कौन सी रेंज की है और उसमें कपड़े कैसे मिल रहे हैं यह समझना बहुत जरूरी है नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से दिवान गार्मेंट में काफी टाइम हो गया दोस्तों वीडियो आप पहुंची नहीं है। तुसको डिवाली आने वाली है, जिस वज़ा से काम में काफी बेर्सत होने की वज़ा से workforce वीडियो आप तक नहीं पहुंचा पाया। उसके लिए दिल से छमा पराती हूं तो दोस्तों भाईयों दुकान आपकी कैसी भी है पैंट है साइठ है जीन्स है दुकान की आप आपकी दुकान में जो समान भरा है आपकी दुकान के लिए एक बढ़िया जीन्स है जो कामगर लोगों के लिए है जो काम में रहते हैं दिन तक यह यहां पर जिन्स पहिंटते हैं, काम उनका rough, tough है, उनको आइसी जिन्स दीजिए, जो ज्यादा time तक चले हैं, रफ नहीं हुगते नहीं कुंस है ज्यादा टाइम तक पहन सके जिन्स मजगूत अच्छी क्वालिटी कौन सा कप्ड़ा रहे है कलर उसमें कौन से नहीं है और रेंज क्या है तो दोस्तों आईए दिखते हैं ये jeans दोस्तों ये 100% cotton non-stage कपड़ा है stage बिलकुल नहीं है लेकिन जो कपड़े की quality है वीडियो में देख सकते हैं ये जो lining है लाइर्णिंग आप देख सकते हैं ये cotton की है लाइन आपको दिख रही है पीछे बाजु देखेंगे तो पीछे बाजु भी कॉटन का जो ठेट से वो दिख रहे हैं खास बात इसमें यह है कि यह कॉटन 100% कॉटन कपड़ा है और इतना मजबूत है कि आपके सोच से भी परे है और इसका जो आंस है तो चोदा अंस का कपड़ा है तो अगर आपके पास आजू बाजु जो काम वाले लोग हैं जो जीन्स काम पर ही पहनते हैं उनके लिए यह बेस्ट है चोदा अंस की जीन्स आप जब मार्केप में जाएंगे जीन्स खरीदने उनको बोलिए दुकानदार को बोलिए जीन्स जो मैनुफेक्चरर हैं या जीन्स जो रखते हैं उनको बोलिए कि हमको चोदा अंस की जीन्स चाहिए वह भी नान लाइक रहा क्योंकि दोस्तों नान लाइक रहा हैं तो बिलकुन रफ्ट अब जीन्स है मतलब मजबूत जीन्स है ज्यादा दिनों तक पिकने वाली ज्यादा दिनों तक काम आने वाली और इसमें जो कलर लेंगे कलर डी एक्स और ब्लेक दो ही कलर है दोस्तों इसमें जो आपका कलर फेड नहीं होगा और लंबे दिनों तक लंबे टाइम तक जीन्स अराम से पहनी जा सकती है अब इसकी पहचान दोस्तों पहचान दोस्तों एक बार फिर से समझ लेंगे ये नान लाइकरा जिन्स है जिसमें कुछ भी लाइकरा नहीं इस्टेचबल नहीं है उसके बात वजन जिन्स का मिनिमम देखेंगे तो कम से कम 500 ग्राम के जिन्स रहेगी लगबक 400 से 500 ग्राम मलब काफी वजन जाज जिन्स रहेगी और सबसे खास बात इसमें कलर का चोईज देखना है ब्लैक और डी एक्स दो ही कलर है और दोस्तों रेंज की बात करें ते धाई सो सो तीन सो की रेंज में जिन्स आ जाएगी तीन सारे तीन सो आप रिटेल में इसको सारे त फिटिंग में देखा जाए दोस्तों तो जाए तर एक कमफट में आती है बाटम इसका कम से कम सारतिन से स्टार्ट होता है तीस साइज से कमर देखे जाए तो कमर नान स्टेच है इसकी वज़त से लगभग एक इंच प्लसी रहता है कपड़े का जो फेब्रिक है का भी परचान इसकी यह है कि तोड़ा ओंस का कपड़ा रहता है नान लाइकरा रहता है क्योंकि दोस्तों नान लाइकरा ही जीन्स है जो काफी दिनों तक आपका साथ देगी और एक बार आपकी दुकान से कस्टमर लेके गया है कलर फेड नहीं हुआ है और काफी दिनों तक उसन जाने वाला नहीं है आसा करता हूं दोस्तों इन नान लाइकरा पर नान लाइका वारी जिन्स की वीडियो आपको जरूर प्रसंद आई होगी नमस्कार दोस्तों जैन